हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ने वाले हैं class 10th के English book the First Flight का ch.11 The Proposal, जिसको एंटन चेखव ने लिखा है। तो The Proposal chapter Russian wedding के बारे में है। ये बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है। पहले देखते हैं रशियन वेडिंग के बारे में। Preparation for Russian wedding. A Russian wedding is very simple. The planning only includes arranging for rings, bride's dress, cars and reception. मतलब सबसे पहले ये प्लानिंग की जाती है रशियन वेडिंग में, रिंग्स, अ, एक्सचेंज किए जाते हैं, कार्स एंड रिसेप्शंस, ये सारे शो ऑफ होता है। रशियन जो वेडिंग सेरेमनी होता है उसमें शो ऑफ बहुत ज़्यादा करते हैं और कई दिनों तक प्रोग्राम चलता रहता है। Earlier the bride's family paid for the reception. पहले के समय में जो ब्राइड की फैमिली होती थी वो रिसेप्शन का खर्च उठाते थे। But nowadays brides and grooms families usually share expenses. लेकिन आज के समय में दोनों की फैमिली, ब्राइड की और ब्राइड ग्रूम की फैमिली दोनों मिल करके और खर्च को उठाते हैं। Russian wedding last for 2 days. Russian wedding वैसे तो 2 दिन तक चलता है। Some weddings last as long as a week and the occasion becomes something to remember for years. कुछ वेडिंग होते हैं जो एक हफ्ते तक चलते हैं और कुछ ऐसा उसमें करते हैं जिससे कि वो पूरे साल याद रख सकें और यादगार बन सकें। The necessary part of the wedding ceremony is a wedding procession of several cars. जो इम्पॉर्टेंट पार्ट हो-, पार्ट होता है वो होता है कि बहुत से कार्स वहाँ पर डेकोरेट करने के लिए रखे जाते हैं। एक सोसाइटी में एक मैसेज दिया जाता है और एक दूसरे को दिखाने की कोशिश की जाती है। The best friend of the groom bride meet before the wedding. सबसे पहले क्या होता है कि वेडिंग से पहले जो बेस्ट फ्रेंड्स होते हैं ग्रूम की और ब्राइड के, जो भी बेस्ट फ्रेंड होते हैं आपस में मिलते हैं, फ्यू टाइम्स पार्टी करते हैं, एक दूसरे को जानने की कोशिश करते हैं। मेक पोस्टर्स, पोस्टर्स बनाए जाते हैं, स्पीचेस लिखे जाते हैं। Organise contest. When the groom arrives to fetch the bride for the registration, जब ग्रूम जो होता है ब्राइड को लेने के लिए आता है, रजिस्ट्रेशन कराता है, he has to fight to get her, इसके लिए उसको बहुत संघर्ष करना पड़ता है। Russians usually live in apartment in tall buildings. जो रशियन होते हैं वो यूजुअली अपार्टमेंट में रहते हैं, ऊंची ऊंची इमारतों में रहते हैं। When the groom arrives to fetch, Russian usually live in apartment in tall buildings and the groom has to climb several stairs to reach his bride. Groom को Russian usually live in apartment in tall buildings and the groom has to climb several stairs to reach his bride. Groom को कई सीढ़ियाँ पार करके और तब ब्राइड के पास जाना पड़ता है, क्योंकि वो अलग-अलग अपार्टमेंट में रहते हैं। But at each in landing he must answer a question, और हर एक स्टेप पर उसको सवालों का जवाब देना पड़ता है, जो कि ब्राइड के जो फ्रेंड्स होते हैं वो पूछते हैं। The bride's friends ask difficult questions. ये जो क्वेश्चंस होते हैं ये कभी-कभी ब्राइड के बचपन से संबंधित होता है, कुछ पहेलियाँ होती हैं जिसका जवाब देना होता है और जवाब देने के बाद ही वो नेक्स्ट स्टेप में जा सकता है। For example, he may be shown a few photos of baby girls and he must say which one is bride, which one his bride is. जैसे मान लो बचपन की फ़ोटोग्राफ दिखाई जाती है बहुत सारी बच्चों की और उसमें पूछा जाता है कि इसमें ब्राइड के बचपन का फ़ोटो कौन सा है। If he guesses wrong he must pay cash to move ahead. अगर वो गलत आंसर देता है तब उसको कुछ कैश देना पड़ता है और तब वो आगे बढ़ता है। After the marriage ceremony registration, the newly married couple leaves the guest for a tour of the city side. Marriage registration के बाद जो न्यूली मैरिड कपल होते हैं वो फिर टूर पे निकल जाते हैं। After two or three hours of the city city tour the couple arrives at the reception. दो तीन घंटे घूमने के बाद वो वापस आते हैं रिसेप्शन में। The couple sits at specially arrange table with their family friends, और फिर वो अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ बैठते हैं, गेस्ट के साथ बैठते हैं। The reception start with a toast to the couple. Reception जो स्टार्ट होता है वो दोनों जो ब्राइड और ग्रूम होते हैं, ब्राइड ग्रूम, ये दोनों टोस्ट खाते हैं। और wedding toast is a custom where a close friend or relative of the groom or the bride says a few words to wish the couple. इसमें कुछ विशिंग करना पड़ता है। Wedding toast is a custom, ये एक मतलब प्रथा है वेडिंग टोस्ट, जहाँ पर उनके जो क्लोज फ्रेंड्स होते हैं या रिलेटिव्स होते हैं ग्रूम के या ब्राइड के, जो क्लोज फ्रेंड या रिलेटिव होते हैं वो कुछ शब्द बोलते हैं, कुछ विशिंग शब्द बोलते हैं और गेस करना होता है उन्हें। Then everyone raises their glass of wine, उसके बाद सभी लोग वाइन का ग्लास उठाते हैं and drink it up at the same moment, और फिर उसको एक साथ चीयर अप करते हैं, पीते हैं। The groom is then asked to kiss the bride. After a few toast people start eating and drinking.
फिर लोग एंजॉय करते हैं, खाते हैं, पीते हैं और फन करते हैं। After some time the bride gets stolen. कुछ देर बाद ब्राइड की चोरी हो जाती है। She disappears and when groom starts looking for her, मतलब चोरी नहीं होती बल्कि उसको छिपा दिया जाता है। और जब ग्रूम उसकी तलाश करने लगता है तो he is asked to pay a fee, फिर उसको पैसे की डिमांड की जाती है। Usually it is his friends who steal the bride, क्योंकि जो फ्रेंड होते हैं उनके ब्राइड के, वही छिपा देते हैं और फिर उसके बदले ग्रूम से पैसे मांगते हैं। Then there are the bride's friends, they steal the bride's shoe. और फिर जैसा कि इंडियन कल्चर में होता है, ब्राइड के जूते चुरा लिए जाते हैं। The groom must pay money for the shoe too, फिर ग्रूम को जूते के लिए पैसे देने पड़ते हैं। The guest enjoy watching this tussle and continue partying. Guest ये सब देखते हैं और अपना पार्टी एंजॉय करते हैं। तो इस तरह से वेडिंग, जो इंडियन वेडिंग होता है, उस तरह से मिलता जुलता थोड़ा बहुत होता है। The proposal, अभी स्टोरी की बात करते हैं। The proposal originally titled a marriage proposal, पहले इसका नाम था marriage proposal, is one act play. ये वन एक्ट प्ले है, मतलब एक ही एक्ट में ख़त्म हो जाता है। फार्स, फार्स वो प्ले होता है जहाँ पर चीज़ों को बढ़ा चढ़ा के पेश किया जाता है। By the Russian short story writer and dramatist Anton Chekhov. It was written in 1888-89 के बीच लिखा गया था। The play is about the tendency of wealthy families to seek ties with other wealthy families. ये जो प्ले है इसमें दिखाया गया है कि जो रशियन वेडिंग के वेल्दी फैमिलीज होती हैं उनका रिलेशनशिप कैसे दूसरे वेल्दी फैमिलीज के साथ होता है। To increase their estate by encouraging marriages that make good economic sense. मतलब जो रॉयल फैमिली होती है वो हमेशा उनके अंदर एक इकोनॉमिक सेंस होती है, यानी वो हमेशा वो पैसे को ध्यान में रख के शादी करते हैं। इवान लोमो, ये जो कैरेक्टर है Ivan Lomov, a long time wealthy neighbour of Stepan Chubukov. तो दो कैरेक्टर्स में सामने आ रहा है, एक स्टीफन चिबुको और एक है इवान लोमो। दोनों एक दूसरे के पड़ोसी हैं और दोनों बहुत पैसे वाले हैं। Comes to seek the hand of Chubukov 25 year old daughter Natalia. Natalia इसमें तीसरी कैरेक्टर है। तो जो इवान लोमो है वो नतालिया का हाथ मांगने आता है, जो कि चिबुको की बेटी है और जिसकी एज है 25 years old. All three are quarrelsome people, तीनों जो है बहुत झगड़ालू लोग हैं। And they quarrel over petty issues, वो छोटी छोटी बातों पर भी झगड़ा कर लेते हैं। The proposal is in danger of being forgotten amidst all this quarrelling.
जो मैरिज proposal होता है वो झगड़े के बीच में लोग भूल जाते हैं। जिस चीज़ की बात करने आया है लोमो, वो झगड़े के चक्कर में भूल जाता है। But the economic good sense ensure that the proposal is made. लेकिन चूंकि वो दोनों एक रॉयल फैमिली से बिलोंग करते हैं और पैसे का इम्पोर्टेंस उनके अंदर है, यानी उनके अंदर कुछ एक इकोनॉमिक सेंस है, इस वजह से फिर शादी तय हो जाती है, एग्री हो जाते हैं लड़ने के बाद भी। After all, although the quarrelling perhaps continue, लेकिन उसके बाद भी उनकी लड़ाई जारी रहती है। ये मेन कैरेक्टर है स्टीफन चुबको, जो कि लैंड ओनर है, नतालिया उसकी डॉटर है 25 इयर्स ओल्ड, इवान लोमो जो कि चुबको का एक पड़ोसी है और बहुत ही शक्की मिजाज का आदमी है। ये पहला पार्ट हो गया है।